राजस्थान में जून महीने सियासी तपिश बढ़ना तय है। कांग्रेस नेता sachin pilot का अल्टीमेटम 31 मई को पूरा हो चुका है। वहीं अब सबकी निगाहें 11 जून पर टिकी है, क्योंकि सियासी हलकों में चर्चाएं हैं कि sachin pilot 11 जून को बड़ी घोषणा कर सकते हैं। इसी बीच कुछ मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि sachin pilot अपनी नई पार्टी का भी खाका तैयार कर रहे हैं। दरअसल हाल ही में एक मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि sachin pilot Prashant Kishore की चुनावी मैनेजमेंट कंपनी आईपैक के संपर्क में है और sachin pilot नई पार्टी बनाने की रणनीति पर काम कर रहे हैं। इस न्यूज रिपोर्ट में आईपैक के कर्मचारियों के हवाले से कहा गया है कि sachin pilot का मन अब भी कांग्रेस में ही है, लेकिन अगर उनकी मांगे पूरी नहीं होती है तो वह एक बड़ा कदम उठा सकते हैं। इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि sachin pilot के लिए 100 से ज्यादा आईपैक के कर्मचारी काम कर रहे हैं और उन्हें 1100 और लोगों के नियुक्ति के लिए निर्देश भी दिया गया है। इन कर्मचारियों की ओर से बताया गया है कि उन्होंने sachin pilot की नई पार्टी के नाम के लिए भी सुझाव दिए हैं। उन्होंने यह भी दावा किया कि अगर sachin pilot नई पार्टी शुरू नहीं कर रहे होते तो उनकी कंपनी इतने सारे लोगों की भर्ती नहीं कर रही होती। हालांकि इस रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि sachin pilot कांग्रेस को छोड़कर किसी दूसरे दल में शामिल नहीं होंगे। अगर उनका कांग्रेस से मोहभंग होता है तो वह कांग्रेस से ही अलग होकर अपनी नई पार्टी बनाएंगे। गौरतलब है कि पिछले कुछ वक्त से लगातार मीडिया रिपोर्ट्स में इस तरह के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन sachin pilot फिलहाल कांग्रेस में ही रहकर संघर्ष करते हुए दिखाई दे रहे हैं। पिछले दिनों हुई sachin pilot की जन संघर्ष यात्रा का पूरा खाका भी Prashant Kishore की इसी कंपनी ने तैयार किया था। हालांकि sachin pilot के लिए काम करने को लेकर अभी तक Prashant Kishore ने कोई जवाब नहीं दिया है। वहीं हनुमान बेनीवाल ने sachin pilot को लेकर कहा कि उनकी बात पायलट से फोन पर हुई थी और उन्होंने हमेशा पायलट को मोटिवेट किया है। बेनीवाल ने sachin pilot को एक बार फिर कांग्रेस छोड़कर अपनी नई पार्टी बनाने की सलाह दी और कहा कि अगर वह नई पार्टी बनाते हैं तो हम उनसे गठबंधन के लिए तैयार हैं। साथ ही बेनीवाल ने गहलोत सरकार के मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास पर भी निशाना साधा और कहा कि खाचरियावास ने सचिन का पाला इसलिए बदला क्योंकि उनकी परिवहन घोटाले की फाइल खुल गई थी और अगर घोटाले की जांच सीबीआई से होती तो खाचरियावास जेल हो जाती। प्रदेश के राजनीतिक जानकार एस के शर्मा का कहना है कि हाईकमान ने दखल देकर कुछ समय के लिए समझौता भले करवा दिया, लेकिन पायलट की सियासी मांगों को भी चुनाव के वक्त पूरा करना आसान नहीं है। गहलोत भी विधायकों के समर्थन के भरोसे कई मुद्दों पर अड़े हुए हैं। इन दोनों का समझौता अस्थायी है। दोनों नेता कभी भी एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोल सकते हैं। पिछले चार साल में बयान देने में गहलोत ज्यादा आक्रामक रहे हैं, जबकि सचिन बहुत कम मौके पर उनके खिलाफ मुखर दिखाई दिए। हालांकि मई में पैदल यात्रा से पहले और यात्रा के दौरान पायलट ने गहलोत सरकार के खिलाफ सख्त तेवर दिखाए थे।
बातचीत में स्थानीय कांग्रेस नेताओं का कहना है कि चुनाव में बहुत कम वक्त बचा है, इसलिए गहलोत आए दिन कोई नई लोकलुभावन घोषणा कर रहे हैं। वे भी नहीं चाहते हैं कि चुनाव से ठीक पहले अब कोई नया सियासी बवाल खड़ा हो। sachin pilot के अनशन और फिर पैदल यात्रा के बाद प्रदेश की सियासत का नैरेटिव बदल गया है। सरकार के राहत कैंपों का असर पायलट के विरोध के कारण थोड़ा फीका पड़ा है, लेकिन दोनों नेताओं के बीच सुलह की खबरों से थोड़ा मामला संभला है। अब यह कब तक कायम रहता है, यह कहना मुश्किल है।